आउज़ बिल्लाहिमिन शेट वानत वाजीम बिस्मिल्लाहिर रोख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ बोफिन रजा और आप लोग देख रहे हैं 24 आर फैवन टीचर्स ऑनलाइन दोस्तों आज हम अपना एक नया सब्जेक्ट एकनोमिक्स शुरू करने जा रहे ह हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे रिक्वेस्ट की किसर हमारा ये सब्जेक्ट भी मुश्किल है इसके उपर भी आपके लेक्चर होने चाहिए तो उन रिक्वेस्ट को मंदे नज़र रखते हुए मैंने ये सब्जेक्ट शुरू किया है मुझे पुरी उमीद है क आप लोगों को बाकी मेरे सब्जेक्ट की सीरीज के साथ ये सीरीज भी बहुत पसंद आएंगी और आप इस सीरीज से भी फाइदा उठाएंगे दोस्तो इस सीरीज में इंशाला मैं आप लोगों को economics के जो basic concepts हैं ना फिरफ वो सिखाऊंगा बलके समझाऊंगा भी और उस से हम कैसे गोशवारे बनाते हैं और कैसे मुख्लिफ किसम की डायाग्राम्स बनाते हैं वो भी सिखाऊंगा दोस्तो इसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी सिखाऊंगा कि ये diagram ये गोशवारे कैसे तयार किये जाते हैं और इन गोशवारों के उपर या diagram के उपर कौन से चीज़ें ये कौन से ऐसे factor हैं जो अफर अंदाज होते हैं उसके साथ ही हम लोग ये भी देखेंगे कि इन diagrams के अंदर इन factors में तबदीली का जो अफर पड़ता है तो diagrams उस हवाले से कैसे तबदील होती हैं तो हम उसके बारे में भी बात करेंगे दोस्तो आज उसी series का हमारा पहला lecture है जिसमें हम introduction to economics की बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि economics basically है क्या और इसके हमारी real life के अंदर क्या importance है दोस्तो उसके साथ ही हम लोग इसके different types भी देखेंगे तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आज की अपनी इस class की तरफ और देखते हैं सबसे पहले कि economics basically होती क्या है क्योंके हम लोग economics का नया subject शुरू करने जा रहे हैं तो इसलिए हमें ये पता होना चाहिए कि what is economics economics is the study of production, distribution, consumption of goods and services economics से मुराद चीजों की पैदवार है, उनकी तक्सीम है और उनकी consumption है हम इस course के अंदर देखेंगे कि हम economics का अपनी real life के अंदर कैसे इस्तमाल करते हैं कैसे हम चीजों को produce करेंगे, कैसे हम चीजों को distribute करेंगे और कैसे चीजों consume होती हैं economy के अंदर दोस्तो इसी तरह economics की मुख्तलिस types हैं हमारे पास दो जो main categories of economics हैं वो micro economics है और macro economics है दोस्तो micro economics is a branch of economics that studies the parts of economy हम इसके अंदर economy के मुख्तलिस parts का छोटे-छोटे हिस्सों का मुतालिया करते हैं इसमें हमारे पास demand है इसमें हमारे पास supply है इसके अंदर हमारे पास market है इसके अंदर हमारे पास goods है इसके अंदर हमारे पास services है इसके साथ ही हमारे पास prices भी micro economics का part है दोस्तो अगर हम बात करते हैं macro economics की तो macro economics is a branch of economics that studies the whole of the economy इसके अंदर हम पूरी economy के बारे में मुताला करते हैं या study करते हैं इसमें हमारे पास aggregate production आता है इसमें हमारे पास inflation आता है इसमें हमारे पास unemployment आता है तो दोस्तो ये हमारे पास दो types हैं economics की लगे हाथों हम ये भी देख लेते हैं के what is the difference between the micro economics and the macro economics के micro economics के अंदर और macro economics के अंदर फर्क क्या है दोस्तो micro as name suggest के ये small part of the economy ही है कि इसमें हम सिर्फ part यानि एक छोटे से हिसे का बड़े में study करते हैं अगर हम macro को देखते हैं तो macro mean the large बड़ा तो हम कह सकते हैं के micro का जो मतलब है वो छोटा या small है और macro का जो मतलब है वो बड़ा या big है इसी तरह it is studies about the part of the economy के micro economics के अंदर हम लोग फिरस economy के मुख्तलिस parts का मुतलब करते हैं on the other hand if we are talking about the macro economics it is studies about the whole of the economy इसके अंदर हम whole economy की बात करते हैं और मैंने पिछली slide के उपर आप लोगों के इससे related examples भी दी it can be taught of as the study of the economic tree के जब हम micro economics को study कर रहे होते हैं तो इसका मतलब यह है के हम फिरस और फिरस एक दरख्त या economic tree के बारे में पढ़ रहे हैं on the other hand if we are talking about the macro economics it can be taught of as the study of the entire economic forest के हम उस पूरे जंगल के बारे में या economic जंगल के बारे में studies कर रहे होते हैं या पढ़ रहे होते हैं यह सारे जो topic हैं यह हमारे micro economics के related हैं और अगर हम देखते हैं macro economics के topic को its studies, inflation, aggregate production, unemployment of the economy इसमें हम inflation, unemployment और aggregate production के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों मुझे पूरी उमीद है कि आप लोगों को ना economics बलके उसके type micro economics और macro economics के difference का पता चल गया होगा बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि हमारे पास economics की branches कौन-कौन सी है there are two main type of branches of economics के हमारे पास दो किसम की branches है economics की एक normative economics है दूसरी हमारे पास positive economics है बारी बारी हम इनकी definitions को भी देख लेते हैं normative economics is the branch of economics that deal with the value judgment and particular policy action should be recommended to achieve the desirable goal के normative economics के अंदर हम फिरफ और फिरफ value judgment की बात करते हैं हम किसी phenomena के बारे में ना फिरफ judge करते हैं बलके हम एक particular policy की भी बात करते हैं अगर हम उस political अमल करते हैं तो हम अपने जो desirable goal हैं उनको achieve कर सकते हैं इस पूरे को हम normative economics करते हैं for example how money supply growth effect inflation के आपकी जो money supply है हम आइंदा आने वाले lectures के अंदर money supply और inflation की बात करेंगे but for the time being आप सिरफ इतना याद रखें के money supply का जो effect inflation के उपर वो क्या पड़ता है ना सिरफ इसको देखते हैं but it also provide instruction लेकिन हमें ये भी provide करती है कुछ हदायात भी देती है that what policy should be followed के हमने कौन सी policy को follow करना है यह हमारी normative economics है अगर हम बात करते हैं positive economics की तो positive economics is the branch of economics यह economics की एक branch है that focus on the description, quantification and explanation of economic development, expectation and associated phenomena के इसमें हम उस चीज़ के बारे में description देते हैं, उसमें quantifications देते हैं, उसकी चीज़ की explanation देते हैं उसको develop कैसे किया जा सकता है यह बताते हैं और उससे कौन-कौन सी हमारी expectation हो सकती है उस phenomena से related इनके बारे में बात करते हैं तो इसको हम positive economics कहते हैं, अब normative economics के बारे में हमने देखा, हमने positive economics के बारे में देखा, positive economics की जो example है हम उपर वाली ही example को थोड़ा सा change कर रहते हैं कि how money supply growth effect inflation, इसमें हम यह तो देखेंगे कि कैसे आपकी जो money supply है या जो उसकी growth है, वो कैसे effect करती है inflation के उपर, but it does not provide any instruction that what policy should be followed लेकिन हमें यह कोई instruction या policy from हम नहीं करती, जिसको हमने follow करना है, यह है हमारी positive economics और normative economics तो इन दोनों में फर्क यह हुआ कि normative economics provide of the policy what should be followed, यह हमें policy provide करती है, जो हमने follow करनी है, on the other hand, if we are talking about the positive economics, it does not provide any instruction or policy should be followed, कि यह हमें ना तो कोई instruction provide करती है, और ना ही हमें कोई policy के बारे में बताती है, जिसको हमने follow करना है, तो दोस्तों, यह दो main branches है, economics की, next, हम देखते हैं कि हमारे पास कुछ factor of production है, कि कि जब भी हम कोई चीज बनाते हैं, या जब भी हम economics के अंदर किसी चीज की बात करते हैं, तो that can be produced from following factor, वो जब चीज produce होती है, तो वो कुछ factors से होती है, जिसको हम factor of production कहते हैं, factor of productions are input into the production process, इनको हम inputs भी कहते हैं किसी भी production process की, they are the resources need to produce goods and services, ये वो resources हैं, जिनके वरिए कोई भी company या कोई भी government जो है, goods and services produce करती है, the main factor of productions are land, labor, capital, entrepreneurship, अब बारी बारी मैं आप लोगों को इन चार factor of productions के बारे में within detail समझाऊंगा, कि जब भी हमने कोई जिन्स पैदा करनी हो, कोई फसल पैदा करनी हो, कोई share पैदा करनी हो, तो हमें सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, वो है land, दोस्तों आपको इस तस्वीर में जो पहली तस्वीर नज़र आ रही है, वो हमारे पास land की है, कि हमें goods या services पैदा करने के लिए सबसे पहले land की ज़रूरत है, उसके बाद, the second factor of production is the labor, कि उस चीज़ को पैदा करने के लिए, आपको कोई workforce चाहिए, आपको लोग चाहिए, जो उस land के अंदर काम करेंगे, और उस product या service को आपके लिए पैदा करेंगे, तो इसको हम labor कहते हैं, the third factor of production is the capital, कि उस चीज़ को पैदा करने के लिए, या उस चीज़ को उगाने के लिए, आप लोगों को सरमाए की ज़रूरत है, जिसके ज़रिए आप उसके लिए कोई बीज खरीद सकते हैं, कोई खाद खरीद कर सकते हैं, कोई आप सप्रे खरीद सकते हैं, तो इस सारे सरमाए को जो है, हम लोग capital कहते हैं, उसके बाद हमारे पाफ जो आखरी factor of production है, वो है entrepreneurship, entrepreneurship आपके पाफ एक ऐसा बंदा है, जो आपको मुख्तलिफ ideas देता है, उस business के बारे में, या उस कारोबार के बारे में, जो आप लोग शुरू करने जा रहे हैं, तो जब भी हमारी कोई चीज़ produce होगी, तो उस के लिए हमें इन चार factors का होना बहुत विदूरी है, without these four factors, we cannot produce anything, हम उस चीज़ को पैदा नहीं कर सकते हैं, तो दोस्तों, ये हैं हमारे पास कुछ factor of production, दोस्तों, आज की class हम लोग यहीं पर खतम करेंगे, और हम quickly summarize कर लेते हैं, कि आज की class के अंदर हम लोगों ने क्या चीज़ें cover up की हैं, दोस्तों, आज की class के अंदर हम लोगों ने देखा what is economics, कि economics होती क्या है, उसके साथ ही हम लोगों ने ये भी देखा कि उसकी मुख्तलिस कितने types हैं, साथ ही हम लोगों ने ये देखा कि what is the difference between the microeconomics and macroeconomics के microeconomics के अंदर और macroeconomics के अंदर क्या फर्क है, Along with that we have seen the branches of economics, in the branches of economics we have studied about the normative economics as well as the positive economics, मैंने आप लोगों को बताया कि normative economics provide the instruction and the policies जो हमने follow करके अपने desirable goals को achieve कर सकते हैं, लेकिन अगर हम positive economics की बात करें तो वो हमें ना तो कोई instruction provide करती हैं और ना ही हमें कोई policy देती हैं जिसको follow करके हमने अपने desirable goals को achieve करना है, In the last of our today's session, we will have talked about the factor of production और मैंने आपको बताया कि हमारे पास चार factor of production है, जिसमें हमारे पास land, labor, capital और entrepreneurship है, दोस्तों मुझे उमीद है आपको मेरी बाकी series की तरहां ये series economics की भी पसंद आएगी, और इससे भी आप इंशाला सीखेंगे, अगर आपको मेरी videos अच्छी लग रही हैं, तो आप उन्हें like कीजिए, अपने दोस्तों से share कीजिए, और comments की शूरत में अपना feedback दीजिए, ताके मैं और अच्छे lectures record कर सकूँ, और इनके अंदर improvement ला सकूँ, और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा channel subscribe नहीं किया है, वो जल्दी से मेरा channel subscribe कर लें, ताके मेरी हर अने वाली video या lecture आप लोगों तक पहुंच सकें, और आप उससे सीख सकें, दोस्तों मिलते हैं अगली economics क क्लास में उफगत तक के लिए मुफिन भाई को इजावत दीजिए, थैंक यू वेरी मच्छ दौफतो, अला हाफिज